नमस्कार, TNP NEWS के पॉलिटिकल रोस्ट कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस खास प्रोग्राम में हम राजनीति से जुड़ी चटपटी खबरों के साथ आपके सामने हाजिर हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली खबर बिहार से है। बिहार के रोहतास में 500 टन का पुल चोरी हो गया। जी हां, दोबारा सुनिए, बिहार में दिन दहाड़े 500 टन का पुल चोरी हो गया। चोर गैस कटर और जेसीबी के साथ आए, पुल को काटा और काट कर रफू चक्कर हो गए। इस पर लालू सुपुत्र तेजस्वी का कहना है कि चोर जनादेश चोरी से बनी एनडीए सरकार से प्रेरित है। जब बीजेपी और नीतीश बिहार में सरकार को ही चुरा लेते हैं तो पुल क्या चीज है। अब तेजस्वी के इस बयान के बाद सोशल मीडिया पर लोग जमकर इनकी खिल्ली उड़ा रहे हैं और सही भी है, उड़ाना भी चाहिए, क्योंकि इनका यह बयान बयान कम चुटकुला ज्यादा प्रतीत हो रहा है। जी हां, जब लालू के खानदान से कोई चोरी, डकैती और भ्रष्टाचार पर ज्ञान देता है तो बिहार के साथ-साथ पूरे देश की जनता पेट पकड़ पकड़ कर हंसती है। अब इस पर मैं आपको अपने बचपन में सुनी एक कहानी सुनाती हूं। जब लालू यादव बिहार की सत्ता पर काबिज थे तो एक बार विदेश गए और वहां के राष्ट्रपति के साथ हवाई यात्रा पर निकले। कुछ दूर जाने पर राष्ट्रपति ने लालू यादव से कहा कि वहां वह पुल देख रहे हो, उसका 10% मेरी जेब में है। फिर कुछ महीनों बाद जब वही राष्ट्रपति बिहार आए तो लालू भी उनको हवाई यात्रा पर ले गए और गंगा नदी के ऊपर ले जाकर कहा, वो वहां पुल देख रहे हो। राष्ट्रपति ने बहुत ही आश्चर्य से नीचे देखा और पूछा, वहां तो कोई पुल है ही नहीं। तो लालू ने बड़े ही शांत भाव से कहा, उस पुल का 100% मेरी जेब में है। तो अब आप समझ गए होंगे कि आखिर तेजस्वी क्यों ट्रॉलर्स के हत्थे चढ़ गए हैं। वो कहते हैं ना कि जब अपना घर कांच का हो तो दूसरों के घर पर पत्थर नहीं मारना चाहिए। वहीं दूसरी खबर पंजाब से है, जहां हाल ही में चन्नी के सपनों पर पानी फेरकर आपके भगवंत मान पंजाब की सियासत के शहंशाह बन गए हैं। जी हां, पंजाब की कुर्सी पर काबिज होते ही मान एक के बाद एक बड़े-बड़े ऐलान कर रहे हैं, जिसमें से उनका एक ऐलान ये भी है कि पंजाब में ऐसा माहौल बनाएंगे कि विदेशों से अंग्रेज भी नौकरी की तलाश में पंजाब आएंगे। चौंक गए ना, कानों पर विश्वास नहीं हुआ ना? तो चलिए एक बार और सुनिए। पंजाब के नए नवेले सीएम भगवंत मान जी का कहना है कि वह पंजाब में ऐसी योजना लाएंगे जिससे विदेशी भी नौकरी की तलाश में पंजाब आएंगे। अब उनके इस भारी भरकम ऐलान के बाद जनता चीख चीख कर कह रही है कि मान जी, ये आपका कॉमेडी सर्कस नहीं है, कॉमेडी सर्कस खत्म हो गया, अब आप मुख्यमंत्री बन गए हैं, तो हंसगुल्लों की जगह थोड़ा तो सोच समझ कर बोलिए। लोगों का कहना है कि पंजाब की आधी आबादी 12वीं पास होते ही रोजगार के लिए कनाडा भाग जाती है और कनाडा में पंजाबियों की संख्या इतनी ज्यादा हो गई है कि कनाडा को मिनी पंजाब कहा जाता है। ऐसे में जनता की अपील है कि पहले पंजाबियों को तो पंजाब में रोजगार दे लो, फिर अंग्रेजों को भी देते रहना।
तो फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में इतना ही। मिलते हैं बहुत जल्द कुछ और नई चटपटी खबरों के साथ। तब तक देखते रहिए TNP NEWS.